नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका वैदिक नौलेच चैनल में आज हम आपको बताएंगे पापन कुशा एकादशी कब है और रत का महत्व आज काई वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको हमारे चैनल के नए नए अपडेट समलते रहें पापन कुशा एकादशी अश्विन मास के शुकलपक्ष के एकादशी को आती है इस बार यह 27 अक्टूबर को है माननता है कि अगर एकादशी वरत किया जाए तो व्यक्ति अपने अशुप संसकारों को भी नश्ट कर सकता है इस एकादशी का महत्व खुद भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्टर को बतलाया था इस एकादशी पर भगवान पद्मनाव की विधिवत पूजा अर्चना की जाती है इस एकादशी को पापनकुषा क्यों कहते हैं इसके लिए भी एक कथा प्रचलित है जिसका सार यह है कि पाप रूपी हाती को इस वरत के पुन्य रूपी अंकुष से वेधने के कारण ही इस एकादशी का नाम पापनकुषा एकादशी पढ़ा है पापन कुशा एकादशी के दिन मौन रहकर भगवत समर्ण किया जाता है साथ ही भोजन का भी विधान है अगर इस दिन भगवान की सच्चे मन से पूजा अर्शना की जाए तो इसे व्यक्ति का मन शुद्ध हो जाता है माननेता है कि इस एकादशी के दिन अगर भगवान विश्णु और भगवान शिर्ण की अरादना की जाए तो व्यक्ति को सुख सम्रद्धी की प्राप्ती होती है साथ ही बैकुंट धाम की प्राप्ती होती है पापन कुशा एकादशी का महत्व यह व्रत बेहत महत्वपूर्ण होता है यह एकादशी व्रत व्यक्ति को तो लाब पहुचाता ही है साथ ही दूसरों को भी लाब प्राप्त कर राती है इस एकादशी के दिन विश्णो जी के पद्मनाब स्वरूप की पूजा की जाती है इससे व्यक्ति का मन शुद्ध होता है यह वरत करने से व्यक्ति अपने पापों का प्रयाश्चित कर सकता है माननेता है कि पापन कुशा एकादशी का वरत करने से माता पिता और मित्र की पीडियों को भी मुक्ति प्राप्त होती है अगर इस दिन उकवास किया जाए तो यह बेहद उत्तम होता है इस दिन शाम को सात्विक भोजन किया जाता है इस दिन चावल का सेवन नव करे रात के दोरान पूजा कर व्रत खोलने का विशेश महत्व होता है कोशिश करें कि व्रत वाले दिन किसी भी व्यक्ति पर क्रोध ना करें ये थी जानकारी पापन कुशा एकादशी के बारे में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करें धन्यवाद